Hello and welcome to my YouTube channel Biology with Technology. I am your tutor Megha Gupta. If you have not subscribed my channel yet, please go and subscribe and press the bell icon. So so, और अगर आप इसे शेयर करना चाहते हैं प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इसको हम मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. आज का हमारा टॉपिक है Hybridoma Technology. तो हम बात करते हैं पहले कि हमारा जो Hybridoma Technology में नाम क्या इंडिकेट कर रहा है। हाइब्रिड का मतलब होता है फ्यूज़न होना, यानी फ्यूज़न मीन दो चीज़ आपकी क्या हो रही है, फ्यूज्ड हो रही हैं एक साथ, ठीक है, हाइब्रिड हो रहा है वहाँ पे। और ये टेक्निक को क्या बोलते हैं, सोमैटिक सेल हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक होती है, ठीक है। दूसरी चीज़, जब फ्यूज़न हो रहा है तो किन दो चीज़ों का फ्यूज़न हो रहा है, बी सेल आपकी फ्यूज़ होती है किसके साथ, myelomacells के साथ। bcells क्या होती है आपकी, antibodies होती है, और myelomacells क्या होती है आपकी, कैंसरस सेल्स होती हैं, ठीक है। कौन सी सेल्स, कैंसरस, ठीक है। bcells हमारी कैंसर सेल के साथ फ्यूज़ हो रही हैं। यहाँ पे कौन सी टेक्नोलॉजी हो रही है, Hybridoma Technology. Technology term indicate करता है कोई भी एक्सपेरिमेंट परफॉर्म होना। अब एक्सपेरिमेंट परफॉर्म हुआ है तो किसी चीज़ का प्रोडक्शन भी होगा, तो प्रोडक्शन हमारे यहाँ पे किस चीज़ का हो रहा है, monoclonalantibodies का, जिसमें मोनो का मतलब होता है सिंगल, क्लोनल का मतलब होता है क्लोन antibodies, ठीक है, यानी सिंगल क्लोन antibodies. ये हमारी किसने प्रोड्यूस करवाई थी इस टेक्नोलॉजी के through, Cesar Milstein and J F Kohler ने इन द ईयर ऑफ 1975, ठीक है। जिस चीज़ के लिए इनको क्या मिला था, नोबेल प्राइज़ मिला था इन द ईयर ऑफ 1984, ठीक है। किस फील्ड में, मेडिसिन एंड फिजियोलॉजी के फील्ड में, ठीक है। अब हम इसको थोड़ा शॉर्ट में पहले समझते हैं, उसके बाद डायग्राम के थ्रू हम इसको समझेंगे। तो हमारा क्या, हम किसके बारे में बात कर रहे थे कि हमारी दो सेल्स हो गई, एक हो गई बी सेल, एक हो गई हमारी myelomacells. इनका हमने क्या किया, हाइब्रिडोमा करा दिया। तो यहाँ पे क्या होगा, bcells, अब पहली बात तो हम, हमें माई, पहली चीज़ एक्सपेरिमेंट किस पर परफॉर्म हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, ये जो माइस है इसमें हम क्या इंजेक्ट कराते हैं, एंटीजन इंजेक्ट कराएँगे। अब जब एंटीजन इंजेक्ट करेगा तो ये क्या फॉर्म करेगा, antibodies. अब ये जो antibodies है ये आप माइस के केस में कहाँ पे आपकी फॉर्म होती हैं, स्प्लीन सेल्स में, और ह्यूमंस के केस में कहाँ हो रही थी, प्लाज्मा सेल्स में, जो आप पढ़ चुके हो प्रीवियस वीडियोस में, राइट। अब ये हमें स्प्लीन सेल्स चाहिए क्योंकि हमें इन्हीं स्प्लीन सेल्स जो bcells यानी antibodies जनरेटिंग सेल्स हैं, इनको फ्यूज़ कराना है myelomacells के साथ, ठीक है। अब जब आप इन दोनों चीज़ों को फ्यूज़ कराओगे तो कंडीशन क्या होगी आपकी, फ्यू अनफ्यूज्ड स्प्लीन सेल्स दूसरी कंडीशन क्या होगी, अनफ्यूज्ड myelomacells. और तीसरी कंडीशन क्या होगी, फ्यूज्ड हाइब्रिड सेल्स। ठीक है, अब क्या होगा आपका जो अनफ्यूज्ड स्प्लीन सेल्स था वो एक पॉइंट तक आकर आपकी खुद ही डाई हो जाएंगी, क्योंकि ये एक पॉइंट तक ही आपकी ग्रो कर सकती हैं, उसके बाद ये खुद ही डाई हो जाती हैं। अनफ्यूज्ड myelomacells क्या होती हैं आपकी, इमोर्टल इन नेचर होती हैं। कैसी इमोर्टल, जो क्या होती है, इनडेफिनेटली आपकी ग्रो करती रहती हैं। ठीक है, ये इमोर्टल इन नेचर होते हैं। तो इनके लिए हम इसको किल करने के लिए हम क्या, ये क्या होती है आपकी पहली चीज़ तो HGPRT negative होती है। ठीक है, HGPRT की फुल फॉर्म होती है hypoxanthine-guanine phosphoribosyl transferase. ठीक है, hypoxanthine-guanine phosphoribosyl transferase. ठीक है, HGPRT की फुल फॉर्म। अब हम क्या कर रहे हैं इसके इन इस बेसिकली के लिए हमें कौन सी सेल्स चाहिए, फ्यूज्ड हाइब्रिड सेल्स चाहिए सिर्फ हमें, हमें इन दोनों की रिक्वायरमेंट है ही नहीं, हमें सिर्फ फ्यूज्ड हाइब्रिड सेल्स चाहिए। तो इसको हम एक ऐसे कल्चर मीडिया में ग्रो कराएंगे, उस मीडिया का नाम होता है हैट मीडिया। हैट की फुल फॉर्म होती है hypoxanthine-aminopterin transferase. ठीक है, हम इस मीडिया में ही क्यों ग्रो कराते हैं अपनी हाइब्रिड सेल्स को, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि myelomacells किल नहीं हो सकती इजीली, क्योंकि वो क्या है, इमोर्टल है। तो यहाँ पे hypoxanthine-aminopterin transferase में एक अमाइनोप्टेरिन क्या है आपका, ये एक ड्रग है जो क्या करेगा कि हमारे, अ, इसको, इसके एक्टिवेशन को ब्लॉक कर देगा। एक्टिवेशन किसका ब्लॉक, ये अमाइनोप्टेरिन क्या होता है, एज अ ड्रग काम करता है, जिसका काम क्या होता है, ब्लॉकेज ऑफ टेट्राहाइड्रोफोलेट का, टेट्राहाइड्रोफोलेट का। ठीक है, जब आपका ये रुक जाएगा तो आपके क्या होंगे, आ, आपकी myelomacells क्या होंगे, वो खुद ही डाई कर जाएंगी, क्योंकि उसको वो कंडीशन नहीं होती। HGPRT क्या करता है, उसी एंजाइम को रोकने का काम कर देगा जो आपकी myelomacells जिससे कि ग्रो ही ना हो पाए। तो इस वजह से आपकी myelomacells भी डाई हो जाएंगी because of this media, क्योंकि इसमें क्या है, एक अमाइनोप्टेरिन है जो एज अ ड्रग यूज हो रहा है, जो क्या कर रहा है, इनहिबिट कर रहा है। क्या करेगा, इनहिबिट करेगा किसके पाथवे को, डी नोवो साल्वेज के पाथवे को। ठीक है, जब आपका प्यूरिन का सिंथेसिस ही नहीं होगा तो वहाँ पे आपका क्या होगा, टेट्राहाइड्रोफोलेट क्या होगा, उसकी सिंथेसिस ही नहीं होगी, तो वहाँ पे आपकी myelomacells क्या हो जाएंगी, डाई हो जाएंगी। अब आपके पास एट the end क्या बचेंगी, फ्यूज्ड हाइब्रिड सेल्स ही बचेंगी। ठीक है, अब इन फ्यूज्ड हाइब्रिड सेल्स में तो उसके बाद क्या होगा, जो हमें ये चाहिए फ्यूज्ड हाइब्रिड सेल्स, इनकी हम मल्टीपल कॉपीज़ बना लेंगे। मल्टीपल कॉपीज़ फॉर्मेशन के बाद आपके लास्ट में क्या बन जाएगी, monoclonalantibodies बनना स्टार्ट हो जाएंगी इसकी। ठीक है, अब हम, अब हम इसको डायग्राम के फॉर्म में समझते हैं।
देखिए हमने क्या बात करी थी कि हमारा एक माइस है, माइस में हमने क्या इंजेक्ट करा है, एंटीजन। एंटीजन यानी antibodies जनरेट होंगी। अब antibodies कहाँ जनरेट होती हैं, स्प्लीन सेल्स में, ठीक है। तो हम क्या कर लेंगे, माइस में से वो स्प्लीन सेल्स निकाल लेंगे, क्योंकि वो क्या करती हैं, bcells हमारी हम कंटेन करती हैं, ठीक है। और हमने दूसरे में क्या ले रखा है, myelomacells यानी कैंसरस bcells ले रखी है, ठीक है। तो हम इसमें क्या करेंगे, पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल पीईजी के थ्रू, यानी पॉलीइथाइलिन ग्लाइकॉल के थ्रू हम इसका तीनों को मतलब दोनों को मर्ज करा देंगे, फ्यूज़ कराएंगे। तो फ्यूज़ में क्या होगा, दो चीज़ें होंगी, तीन चीज़ें होंगी सॉरी। एक तो फर्स्ट कंडीशन होगी अनफ्यूज स्प्लीन सेल्स, जो कि आपकी स्प्लीन सेल्स किसी के साथ मर्ज नहीं हुई हैं। Unfuse myeloma cells, myeloma cells आपकी किसी के साथ भी मर्ज नहीं हुई हैं। तीसरी कंडीशन है फ्यूज हाइब्रिड सेल्स, यानी इसमें क्या हुआ है, स्प्लीन सेल आपकी मर्ज हो गई है myelomacells के साथ। तो हमें कौन सी सेल्स चाहिए, सिर्फ फ्यूज्ड हाइब्रिड सेल्स चाहिए। तो अभी हमने जैसे बताया ये तो ऑटोमेटिकली आपकी डाई कर जाएंगी कुछ टाइम पीरियड के बाद। myelomacells के लिए हमें इसको, अ, ऐसी कंडीशन में डालना है कि ये खुद डाई हो जाए। तो वो क्या थी, H G, H A T media में। किस मीडिया में हमने डाला इन सेल्स को, एच ए डी मीडिया में। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, हैट मीडिया में सिर्फ वही सेल्स ग्रो करेंगी जो कि क्या है, आपकी फ्यूज्ड सेल्स हैं, ठीक है। बाकी सारी आपकी क्या हो जाएंगी, मर जाएंगी। तो देखो ये आपकी अनफ्यूज थी, ये अनफ्यूज थी और ये आपकी फ्यूज्ड हैं तीनों। तो यहाँ पे क्या होगा, जितनी भी फ्यूज्ड वाली हैं यही आपकी ग्रो कर रही हैं, बाकी सारी मर गई है because of the HAT media. क्योंकि इसमें क्या है, आपका एक अमाइनोप्टेरिन ड्रग है जो क्या कर रहा है कि HGPRT इसके थ्रू वो क्या, अमाइनोप्टेरिन क्या है, एक ड्रग है जो क्या कर रहा है, इनहिबिट कर रहा है डी नोवो को, ठीक है, डी नोवो सिंथेसिस पाथवे को। इसमें क्या होता है, प्यूरिन की सिंथेसिस हो रही थी, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, सिर्फ hybridoma cells चाहिए। hybridoma cells आपकी ग्रो कर जाएंगी, उनकी कॉपीज बननी शुरू हो जाएगी। जब उनकी क्लोन हो जाएगी तो वहाँ पे क्या फॉर्म हो जाएगी आपकी, धीरे धीरे monoclonalantibodies का फॉर्मेशन शुरू हो जाएगा। तो ये होता है आपका hybridoma technology for the production of last lastly for the production of monoclonal antibodies, यानी सिंगल क्लोन antibodies, ठीक है। ये आपको किस से मिल रही है, Hybridoma Technology. I hope आपको हमारी टेक्नोलॉजी ये वाली समझ में आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप लाइक share and subscribe my channel. Thank you. और आपको इस टॉपिक के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। I am here to help you out. Thank you.